Hi everyone, a very good afternoon to all of you and you all are most welcome. Welcome to Literature Lovers with AKSRajveer, your favorite platform for English literature. दोस्तों, आप किसी भी लिटरेचर एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, कोई भी लिटरेचर का एग्जाम हो, चाहे वो आपका UP TGT, PGT, UGC NET, MP grade 1, DSSB, NVS, KVS, किसी भी आप लिटरेचर एग्जाम की प्रिपरेशन करते हो, Literature Lovers यूट्यूब चैनल आपके लिए वन स्टॉप सॉल्यूशन है, जो आपको लाइव क्लासेस, ग्रामर, लिटरेचर और जीएस सभी की लाइव क्लासेस प्रोवाइड करता है। दोस्तों, आज की ये जो पोयम है, आपने वैसे देखा है इसका टाइटल क्या है, Stopping by Woods On A Snowy Evening by Robert Frost. By the way guys, इसमें मैंने यह भी लिखा है कि अगर आप मार्ग से भटकते हैं, लक्ष्य से, तो आपके लिए यह पोयम पैनिसिया हो सकती है। और यह बात कहीं से भी गलत नहीं है, कोई भी इस बात को झुठला नहीं सकता। गाइस, ये वो पोयम है जिस पोयम को पढ़कर आपके भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित नेहरू जी बहुत प्रभावित हुए इस पोयम को पढ़कर। इसके बाद दोस्तों, अगर ऐसी ही एक पोयम, सिमिलर पोयम की आप बात करें, तो एक और बहुत ही अच्छी इंडियन हिंदी पोइटिस हैं, यानी कि एक कवित्री हैं, महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा जी ने इस पोयम पर बेस्ड एक अपनी पोयम लिखी है, जाग तुझको दूर जाना। बाय द वे, किसी भी दोस्तों एग्जाम में ये पोयम हो, Stopping by Woods On Snowy Evening Robert Frost की, आपको मैं बताना चाहूंगा कि आपको इतनी बेहतर, इतनी बेहतर ये पोयम लगेगी, जब आप इसे पढ़ेंगे तो आपको आनंद आ जाएगा। दोस्तों, मैं हूं AKSRajveer, मैंने 3 टाइम UGC NET qualify किया है और pgt एग्जाम भी, UP PGT एग्जाम भी क्वालिफाइड हूं और अदर एग्जाम्स भी मैंने क्वालिफाई किए हैं। और यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपको फ्री क्लासेस प्रोवाइड करता हूं और Unacademy के प्लेटफॉर्म पर UGC NET के लिए मैं एक एक्सपर्ट फैकल्टी हूं। आप मेरी क्लासेस, जैसे फ्री क्लास एक और आने वाली है, यानी आज की 8 पीएम दोस्तों आपको मिलेगी मेरी क्लास Unacademy पर, Unacademy ऐप पर एब्सोल्युटली फ्री। इस कोड को अप्लाई करके आप मेरी फ्री क्लासेस या पेड क्लासेस, दोनों टाइप की क्लासेस Unacademy ऐप पर देख सकते हैं। और अगर हैं आप tgt, pgt और lt grade, grade 1 या फिर एनवीएस, केवीएस, डीएसएसबी के एस्पिरेंट, तो आप हमारे कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं इन नंबरों पर कॉल या फिर मैसेज करके, जहां पर आपको पूरी इंफॉर्मेशन आपके कोर्स से रिगार्डिंग प्रोवाइड कर दी जाएगी। अब दोस्तों, यह सही समय है कि जब हमें इस पोयम को शुरू करना चाहिए।
इस पोएम को बहुत ही अच्छे से शुरू करूंगा मैं और आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ाने वाला हूं। आज मैंने ये सेम पोएम अपने पेड स्टूडेंट्स को पढ़ाया है। पेड स्टूडेंट्स जो भी हमारे PAID CLASSES में रहते हैं उन स्टूडेंट्स को मैंने यही वाली पोएम आज पढ़ाई है गाइज, है ना? बिल्कुल दोस्तों, ये वो पोएम है जिसको पढ़ने के बाद सच में आप में एक एनर्जी का संचार होगा, एक जोश आएगा आपके अंदर और आप बहुत ही बेहतर तरीके से इस पोएम और साथ में अपने एक मोटिवेशन को जो नेक्स्ट डोज है उसे लेकर के चलेंगे। पोएम की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो ये पोएम पब्लिश्ड हुई थी 1922 में, 1922 के टाइम पीरियड में लिखी गई थी। फ्रॉस्ट ने इसे लिखा था और 1923 में दोस्तों ये पोएम पब्लिश हुई। 1923 is the year when the poem Stopping by Woods On A Snowy Evening that was published. Collection का नाम है New Hampshire volume. This is the name of the collection जिस कलेक्शन में ये पोएम पब्लिश हुई थी, Stopping by Woods On A Snowy Evening. By the way दोस्तों, ये जो पोएम है आपकी तो ये टेट्रामीटर में है, आयम्बिक टेट्रामीटर में है और इसमें रुबैयत स्टेंजाज को यूज किया है robert frost ने। कौन से स्टेंजा याद रखेंगे? रुबैयत stanza. And you know guys which one meter? So iambic tetrameter. यहां पर सिर्फ टेट्रामीटर लिखा है, but yes iambic tetrameter in this particular poem has been used. अगर और भी दोस्तों इसके बारे में इंफॉर्मेटिव बात की जाए तो आपको पता होना चाहिए भारत के प्रथम प्रधानमंत्री, the first prime minister of India Pandit Jawaharlal Nehru. So कहते हैं कि इस पोएम को पंडित नेहरू अपनी पिलो के नीचे रख करके सोते हैं और जब उनकी डेथ हो गई तो उनकी पिलो के नीचे ये पोएम पाई गई। बताते हैं कि वो हमेशा सोने से पहले इस पोएम की कुछ लाइंस को पढ़ते थे और वो लाइंस कौन सी हैं? Miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. The woods are lovely, dark and deep, but I have promised to keep and miles to go before I sleep. Last stanza है इस पर्टिकुलर पोयम का। दोस्तों मैं इस पर्टिकुलर पोयम के बारे में robert frost का खुद मानना था कि ये मेरी पोयम वो पोयम है जिसे लोग याद रखेंगे। मुझे जब याद करेंगे लोग तो कहेंगे कि फ्रॉस्ट ने एक बहुत ही बढ़िया पोयम लिखी थी, बेस्ट वाली पोयम जिसका नाम है Stopping by Woods on Snowy Evening. और ये स्टेटमेंट है my best bid for remembrance. लोग मुझे याद रखें, इसके लिए ये मेरी एक ऐसी पोयम है जिसको मैं अलविदा कहते हुए, जैसे लोग कहेंगे कि अब robert frost नहीं रहे इस दुनिया में, तो लोग ये सोच करके याद करेंगे, the people they will think yes he was the man, he compose the poem Stopping by Woods on Snowy Evening. I hope so इतनी चीजें आपको क्लियर होंगी। अब दोस्तों हम इस पोयम की मेन थीम पर शिफ्ट करेंगे। जब हम दोस्तों इस पोयम की मेन शिफ्ट, पोयम के मेन थीम पर शिफ्ट ही कर रहे हैं, तो मैं चाहूंगा कि इस पर्टिकुलर आप इमेज को देखें। ये जो दोस्तों इमेज है, और एक मैंने शुरू में आपको इमेज दिखाई थी, ये जो इमेज है यहां पर जो आप देख रहे हैं, ये कोई है जो इस हॉर्स के ऊपर बैठा हुआ है and in between the woods, वो वुड्स के बीच से जा रहा है। बट गाइज ऐसी ही कुछ थीम मैं आपको इस पर्टिकुलर पोएम में शो करने वाला हूं। गॉट इट? यस, इस पर्टिकुलर पोएम में यही थीम मैं आपको शो करने वाला हूं। दोस्तों एक ट्रैवलर है जो जा रहा है वुड्स के बीच से। There is a traveller passing through the woods, और ये जो वुड्स हैं that are too lovelier, beautiful place. You know guys, बिल्कुल नेचुरल सीनरी है, ग्रीनरी है चारों तरफ, और वहां से गुजर रहा है। And by the way guys, ऐसा जो दृश्य होता है, the kind of sceneries, yes sir really उनकी टेबल में सेंस के नीचे लगी हुई गुरुजी। <clears throat> बाय द वे वो देखिए जो आपने टेबल पढ़ा है कि टेबल के नीचे उनके यहां पर रहती थी, जब भी ये पढ़ते थे, आप और इंफॉर्मेशन लीजिएगा तो बताते हैं कि पढ़ करके अपनी पिलो के नीचे इसे रख दिया करते थे। जब उनकी डेथ हुई तब उनकी टेबल पर मिली। गॉट इट ना गाइज? यस। और इस छोटे से पर्टिकुलर पार्ट को लेकर के डिस्कशन ना करें अंजुम शर्मा तो बहुत अच्छा होगा। चलिए सो गाइज मैं आपको बता दूं कि आ, मैं बता रहा था कि जो ट्रैवलर है बहुत ही अच्छे ग्रीन वाले प्लेस से गुजर रहा है और बहुत ही अच्छी सीनरी है, द बेस्ट सीनरी। और जब भी हम कभी कोई मनोरम दृश्य देखते हैं, द ब्यूटीफुल सीनरी, तो वो हमारे हृदय को कहीं ना कहीं अट्रैक्ट कर लेती है गाइज। ठीक है, बिल्कुल। अब मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आगे हम थोड़ा सा देखेंगे, एक स्टेंजा है और स्टेंजा को पढ़ते हुए हम चीजों को समझेंगे। Now guys, the poem begins in this way. Whose woods these are, I think I know. Whose woods these are, ये किन के जंगल हो सकते हैं? ये जो जंगल है ये किन के हैं? यहां पर गाइज ये जस्ट बेसिकली जानना चाहते हैं या जानने के इच्छुक हैं। Whose woods these are, I think I know. ऐसा मुझे लगता है कि शायद मैं जानता हूं कि ये किसके वुड्स हैं, जिन वुड्स से होकर के ये ट्रैवलर आपका जा रहा है। तो सोचता है इन वुड्स की तरफ देख करके सोचता है whose woods these are, ये किन के पेड़ हैं जो बहुत सारे वुड्स के जो पेड़ हैं, या, या मतलब वुड्स एक पेड़ों का जो एक जंगल बना हुआ है ग्रीनरी वाला, ये किसके हैं? आई थिंक आई नो, मुझे लगता है कि शायद मैं जानता हूँ। आई थिंक आई नो, मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं जानता हूँ। His house is in village though, his house is in the village though, जिनके ये पेड़ हैं, ये जो पेड़ हैं जिनके, तो मुझे लगता है कि उसका जो घर है वो विलेज में है, एक गाँव में है। लास्ट वाली लाइन इसकी बहुत इंटरेस्टिंग है गाइस, मेरे साथ ट्यून रहिएगा और मैं आपको जरूर इंटरप्रेट करूँगा। आई थिंक आई नो, शायद मुझे लगता है कि मैं जानता हूँ। His house is in the village though, और उसका घर कहाँ पर है? शायद उसका घर विलेज में है, गाँव में है। मींस गाइस ये गाँव को छोड़ करके शायद आगे को बढ़ रहा है ये traveller. He will not see me stopping here. कई बार होता है ना कि जब हम कहीं पर रुकना चाहते हैं किसी बाग बगीचे में, तो बहुत सारे लोग हैं वो नहीं रुकने देते, उन्हें लगता है कि शायद हमारे फ्रूट्स एंड ऑल ना चोरी कर ले, है ना, या कुछ ऐसी चीजें ले ले जिसकी वजह से कोई दिक्कत आ जाए गाइस, है ना। बिल्कुल। तो कई बार मतलब लोग एक पर्सनली ऐसे कुछ होता है, गाँव के सीन में आपको ऐसा देखने को मिलेगा, अगर आप बगीचे में बैठ जाएँ, आप चिड़ियों की आवाज सुनना चाह रहे हो तो कहते हैं भाग भाग, वहाँ कहाँ बैठ गए, चल चल, वहाँ नहीं बैठना, पता नहीं क्या लेते। तो कई बार लोग ऐसा करते हो, खासकर अजनबियों से तो जरूर। Yes, he will not see me stopping here. तो ये जो ट्रैवलर है, तो ट्रैवलर सोचता है कि जिसके ये वुड्स है वो मुझे नहीं रोक पाएगा। He will not see me, और ये मुझे वो देख भी नहीं पाएगा, STOPPING हियर, यहाँ पर रुकते हुए या ठहरते हुए। To watch his woods fill up with snow, और वो मुझे ये भी नहीं रोक सकता कि मैं उसके इन पेड़ों को ना देखूँ, that are filled with snow. बर्फीला मौसम है जाड़े का और बर्फ गिरी हुई है इन पेड़ों पर, तो मुझे वो रोक भी नहीं सकता कि मैं इस ब्यूटी को एंजॉय ना कर पाऊँ या देख ना पाऊँ। Definitely because his house is where is in the village, क्योंकि उसका घर गाँव में है। To watch his woods fill up with snow, और जब देखिए पेड़ों पर छोटी छोटे बर्फ के टुकड़े, जिन्हें हम कहेंगे बर्फ के छोटे छोटे जो कण होते हैं, वो पड़ जाते हैं ना, तो उसकी ब्यूटी और बढ़ जाती है, है ना। आपने देखा कि robert frost एक बहुत ही अच्छे पोएट थे और उन्होंने हमेशा सेंसिबिलिटीज को बहुत अच्छे से ध्यान में रखा है। इवन कि आप चीजों को रिमेंबर करेंगे ना तो आपको इंटरेस्टिंग लगेगा। आइए थोड़ा सा देखते हैं नेक्स्ट वाला स्टेंजा।
My little horse must think it queer. Queer means होता है स्ट्रेंज, विचित्र, स्ट्रेंज या विचित्र। My little horse, little horse ये पोनी हो सकता है, जैसे कि हॉर्स की कई सारी प्रजातियाँ होती हैं, ब्रीड, तो ये हो सकता है कि जो हॉर्स है वो पोनी टाइप हो। My little horse must think, मेरा जो छोटा घोड़ा है ना ये, ये जरूर सोच रहा होगा, मस्ट थिंक it queer, कि ये जो मैं एक्शन कर रहा हूँ, मैं जो यहाँ पर रुकने वाला हूँ या रुक गया हूँ, तो वो जरूर सोच रहा होगा। देखिए मैंने, आ, बता, मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए जानवरों में इतनी सेंसिबिलिटी होती है। अगर आप ग्रामीण जीवन को कभी ऑब्जर्व करें तो ग्रामीण जीवन में आज तो कम है, जैसे बैल एंड बैल होते थे, ऑक्स, तो उन बैलों को लेकर के लोग जाते थे तो हल चलाते थे अपने खेतों में। शाम को जब अपने बैलों को वो छोड़ देते थे, तो जब छोड़ देते थे तो वो सीधे घर आते थे, क्योंकि उन्हें और दूसरे के घर में बहुत कम घुसते थे। मिस्टेक हो जाए तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन विदाउट इन, मतलब ये समझिए कि उनका जो डेस्टिनेशन होता था वो ऑलवेज उनका ही घर होता था। तो ये जो घोड़ा है तो कम से कम इतनी तो सेंसिबिलिटी होगी ना इसमें कि ये जब यहाँ पर है तो अचानक रुक गए, और इस घोड़े को आदत होगी कि मुझे मेरे जो मालिक हैं वो मुझे लेकर के कहाँ रोकते हैं, जो हमारा पर्टिकुलर प्लेस है। My little horse must think it queer, मेरा जो घोड़ा है वो सोच रहा होगा क्या अजीब बात है यार, यहाँ क्यों रुक गए हम लोग। May be thinking to stop without a farm house near, क्योंकि यहाँ पर तो कोई फार्म हाउस भी नहीं है और यहाँ पर हम लोग कैसे रुक गए। मेरा हॉर्स जरूर सोच रहा होगा। फ्रॉस्ट स्पीकर यहाँ पर basically you know guys Frost को कंसीडर कीजिए, the traveller is the speaker. To stop without a farm house near, क्योंकि कोई फार्म हाउस नहीं है पास में और यहाँ पर रुक गए। अरे बड़ी विचित्र बात है यार, यहाँ क्यों रुक गए, यहाँ पर मैं खाऊँगा क्या, यहाँ पर तो सारा बर्फ ही बर्फ है। So horse may be thinking between the woods and frozen lake, यहाँ पर पानी की भी तो व्यवस्था नहीं है कि मैं पानी पीने के लिए मैं भी शायद मास्टर ने रोका हूँ भाई, या तो खाने के लिए या तो पानी के लिए कुछ ना कुछ तलाश में मेरे मास्टर ने मुझे रोका होगा। बट जब वो ये सोचता होगा कि यहाँ पर जो सिर्फ जंगल ही है और लेक भी फ्रोजन है, क्योंकि बर्फ इतनी है कि बर्फ से फ्रीज हो चुकी है लेक, तो यहाँ पर रोक दिया। The darkest evening of the year, और ये जो इवनिंग है ये भी बड़ी काली अंधेरी and all and all guys, है ना। यस, दिस इज व्हाट, ये चीज आप देख पा रहे होंगे। Between the, you, you can see darkest evening of the year, मतलब darkest evening they might be thinking, isn't it guys? Yes.
कुल मिलाकर के ये जो दो स्टेंजा हैं, तो एक स्टेंजा में इन्होंने ये कहा कि यस यहां मुझे कोई नहीं देख सकता, and another one stanza, so the horse is thinking. And let's get started with the next one stanza. Uh, sir, why you are feeling low today? No, Babita Rao, I am not low at all, है ना? बिल्कुल। अब आगे चलते हैं और आगे देखिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, क्योंकि यहां पर वो बातें कही गई हैं गाइस जो आप अपने जीवन में सदैव महसूस कर सकें। He gives his harness bells a shake. Harness bells, गले में, घोड़ों के गले में जैसे या बैल होते हैं तो उनके गलों में घंटियां बांध दी जाती हैं, tin tin. <laughs> Isn't it guys? Yes it is. वो टिन टिन वाली घंटियां बांध दी जाती हैं, और जब टिन टिन वाली घंटियां बांध दी जाती हैं तो, तो वो तो इंटरेस्टिंग पार्ट होता है। Yes, he gives his harness bells a shake. जो घोड़ा है, ये ही जो है ये हॉर्स के लिए है। हॉर्स ने क्या किया? He gives his harness bells a shake. उसने अपने गले की घंटियों को ऐसे ऐसे हिलाया कि अरे मास्टर धोखा तो नहीं पड़ गया, यहां कहां रुक गए आप। So he gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. ये पूछने के लिए कि बताओ कोई गलती तो नहीं कर दी, रुक क्यों गए भाई यहां, यहां थोड़ी ना रुकना था, फार्म हाउस नहीं है, मैं खाऊंगा क्या, मैं पीऊंगा क्या, सो हम यहां रुक क्यों गए। He gives his harness bells a shake to ask if there is some mistake. कुछ गड़बड़ है, हम आगे नहीं जाने वाले हैं। What is the problem? The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. By the way, ये जो घंटी की आवाज थी, सो इन बिटवीन एक और आवाज आ रही थी। And what was that? The only other sounds the sweep of easy wind. अगर कोई इस बेल्स के अलावा कोई आवाज सुनाई दे रही थी, so which one was that? कौन सी थी वो? वो सिर्फ एक कुछ और आवाजें थी, जैसे विंड की जो ब्लोइंग थी, जो हवाएं चल रही थी, उनकी सरसराहट भी सुनाई दे रही थी। And then and downy flake, and you know guys, you can see जो गूज एंड ऑल होते हैं या जो बर्ड्स हैं तो उनके पंख फड़फड़ाते हैं, क्योंकि जब बारिश जो, अ, बर्फ एंड ऑल गिरती है ना, तो पंख अपने पक्षी जो है वो हिला करके साफ करते रहते हैं। क्यों? क्योंकि साइड में लेक है ना, कुछ दूर पर एक लेक है, इसीलिए उनके गीज के जो उनके फीदर हैं वही फड़फड़ा रहे हैं बस। Only two sounds except these bells. Bells के अलावा सिर्फ दूसरी साउंड बस यही दिख रही थी गाइस।
Got it ना? यस। सो बस ये समझ लीजिए, हवाओं का बहना, जो विंड थी वो धीरे धीरे बह रही थी, क्योंकि जब बर्फ गिरती है तो हवाएं और भी तेज महसूस होती हैं, like this. Now guys final stanza, इस स्टेंजा से मैं आपको कहूंगा, because you all are also aspirant, आप लोग तैयारी करते हैं, मेहनत करते हैं और बाधाएं बहुत आती हैं जीवन में। बाधाएं तो ऐसा है कि आती ही रहती हैं और बाधाओं से पार करना ही विद्यार्थियों का परम कर्तव्य होता है और इस चीज का ख्याल रखना। जो मैंने टाइटल रखा है शुरू में कि आप अगर अपने लक्ष्य से भटक जाते हैं तो ये पोयम आप देखें, तो इन लाइंस में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अपने मार्ग से, अपने लक्ष्य से भटकते हैं तो आप इन लाइंस को पढ़िएगा, यू विल रियलाइज। क्योंकि जैसे आप अपनी तैयारी में हैं, आपने यहां से शुरुआत की है, आपको यहां तक पहुंचना है, है ना। मार्ग में अनंत बाधाएं हो सकती हैं, जैसे कभी पैसों की कमी, कभी संसाधनों की कमी, कभी राइट गाइडेंस की कमी, तो कभी हम समय नहीं दे सकते, मेरे पास समय नहीं है, या फिर और भी बाधाएं, कभी किसी फैमिली ट्रेजेडी, कभी कोई पर्सनल ट्रेजेडी, कभी कोई बीमारी। क्योंकि ये ट्रैवलर है जो, इस ट्रैवलर का कोई डेस्टिनेशन है, जहां इसे पहुंचना था, ये वहां जाने की बजाय अभी यहां पर ही रुका हुआ है मिडिल में, अभी वो यहां नहीं पहुंचा। ये हॉर्स ने जो सोचा कि यार हम यहां क्यों रुक गए, क्योंकि यहां पर कोई प्लेस ही नहीं है जहां पर रुकना चाहिए था। ऑन द सेम वे कई बार हम लोग अपनी तैयारी स्टार्ट करते हैं और यहां तक पहुंच के रुक जाते हैं, कभी यहां पर पहुंच करके रुक जाते हैं। तो हमें नहीं रुकना है वहां पर, है ना, बिल्कुल नहीं रुकना वहां पर। क्यों? क्योंकि इन लाइंस पे देखें, the woods are lovely dark and deep. जो वुड्स हैं, ये, ये जंगल जो हैं, ये बहुत इंचेंटिंग है, बहुत ही घनी हरियाली है और बहुत ही सुखद अनुभव है। The pleasant weather and you, you can see guys, you know कि जो ये बर्फ है, इस बर्फ ने हरियाली को पूरी ढक दिया है, व्हाइटनेस में कन्वर्ट कर दिया है। But the place that is so beautiful. The woods are lovely, ये जो जंगल हैं, ये जो पेड़ हैं, ये बहुत सुंदर हैं, ये बहुत प्यारे हैं। The woods are lovely dark and deep, longer distance तक डार्क एंड डीप हैं, मतलब कुल मिलाकर के इनमें बहुत कुछ है इन वुड्स में जो हमें अट्रैक्ट कर सके। But I have promise to keep, लेकिन मैंने वादा किया है। जैसे हम खुद से वादा करते हैं कि अपनी तैयारी और अपने लक्ष्य जो है हमारा एम, इस लक्ष्य की जो अंत, लक्ष्य का जो अंत होगा वो यहां पर होगा, इसीलिए हम इस तैयारी को रोक नहीं सकते।
See dark and deep, and क्योंकि मैंने प्रॉमिस किया है, but I have promises to keep, मैंने बहुत सारे वादे किए हैं कि मैं ये जीवन में करूंगा, मैं ये जीवन में करूंगा, मेरे जीवन का लक्ष्य ये है, but I have promises to keep. हां, ये जंगल जो है बहुत घना है, बहुत ही डार्क है, इस रास्ते में बहुत अंधेरा भी है, शाम का समय हो चुका है, वो डार्क हो गया है, डीप समझ नहीं आ रहा रास्ता, एंड वुड्स बहुत प्यारे हैं, कहते हैं कि रुक जाओ, आज मत जाओ, कल जाना, but I have promises to keep, लेकिन मैंने वादा किया है खुद से और मैंने लोगों से वादा वादे किए हैं बहुत सारे, promises to keep and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. मीलों चलना है मुझे सोने से पहले, हर दिन अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, हर समय। और ये समय, ये जो ट्रैवलर है कहता है कि yes and miles to go before I sleep, मुझे सोने से पहले मीलों जाना है, मीलों पहुंचना है मुझे सोने से पहले, जब तक कि मेरा लक्ष्य मुझे प्राप्त ना हो, जब तक कि मुझे लक्ष्य मेरा प्राप्त ना हो। क्यों? क्योंकि मार्ग में तो बहुत सारे ऑब्स्टिकल हैं ही, बहुत सारी बाधाएं भी हैं, बहुत सारे लोग मिलेंगे। कई बार हमें एक चीज नहीं दूसरी चीज से प्यार हो जाता है, है ना। कभी जैसे हमें फेसबुक में कोई फ्रेंड मिल गया या मिल गई, उससे हमने बातों में अपना समय गंवा दिया। कभी हमें मेरे सामने वाली खिड़की में मेरा एक चांद का टुकड़ा रहता, तो चांद का जो टुकड़ा है कभी उसने हमें सम्मोहित कर लिया। और कभी कई बार हमारी परिस्थितियां विपरीत होती हैं, कई बार हमारी परिस्थितियां विपरीत होती हैं, कई बार हम समय नहीं दे पाते, समय का अभाव होता है। वही बातें मैं आपको बताना चाहता हूं कि चीजें क्योंकि आपको अट्रैक्ट करेंगी चीजें, आप जब सही कदम रखेंगे तो एक दो बाधाएं जरूर होती हैं। ये वही बाधाएं हैं, क्योंकि जो ट्रैवलर है उसका अपना एक डेस्टिनेशन है, वो वहां जाना चाहता है। ट्रैवलर ने यहां से स्टार्ट किया है और ट्रैवलर यहां वुड्स में है, और ये वुड्स इतना लवली है, इतना डार्क है, इतना डीप है, क्योंकि अंधेरा है, इसमें कोई मार्गदर्शन भी नहीं है। बट वो कहता है कि यस, मैंने एक वादा किया है। जैसे हम और आप खुद से वादा करते हैं कि जब तक ये नहीं कर लिया तब तक आराम नहीं। हम अपने जैसे पेरेंट्स से वादा करते हैं कि यस मामा, मैं पूरी कोशिश करूंगा, यस मां, मैं पूरी कोशिश करूंगा सपनों को सच करने के लिए। कभी अपने बाबूजी से बोलते हैं, कभी अपने पिता से बोलते हैं, फादर से, डैडी से बोलते हैं कि पिताजी मैं इस सपने को सच करने के लिए खुद का एक त्याग और एक बलिदान दूंगा, अपने समय को सदुपयोग में लाऊंगा, लेकिन सदुपयोग नहीं, दुरुपयोग। कभी पबजी खेल करके कर लेते हैं, और कभी मैंने बताया ना कि Instagram में किसने मेरी फोटो को लाइक किया, किसने कमेंट किया, कितने मैसेजेस आए, सोशल मीडिया कभी शॉर्ट्स को देख करके थोड़ा यहां टाइम वेस्ट कर लें, थोड़ा वहां टाइम, क्योंकि ये आपके मार्ग के जो आपने ऑब्जेक्टिव बनाए हैं वो नहीं है। मेरे ये उदाहरण है कि हम भटक जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमें अगर हमने ये प्रॉमिस किया है जिसे हमें पूरा करना है, यस बेटा, जैसे इस ट्रैवलर ने कहा कि मैंने प्रॉमिस किया है, जो वादे मैंने किए हैं वो मुझे निभाने हैं, इसलिए मुझे सोने से पहले मीलों चलना है, मुझे सोने से पहले मीलों जाना है, क्योंकि मेरा डेस्टिनेशन ये नहीं है, मेरा डेस्टिनेशन कुछ और है। या आप ये कह सकते हैं कि ये ट्रैवलर बूढ़ा है, कह रहा है कि इसके पहले मेरी आंखें बंद हो, मेरी मृत्यु आए, इसके पहले मुझे बहुत कुछ करना है अपने जीवन में, क्योंकि मृत्यु जीवन का सत्य है आपके, लेकिन सत्य यह भी है कि जब तक आप जीवित हैं, अगर आप चाहें तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। सो दोस्तों, ये पोयम आपके लिए इतना बड़ा मार्गदर्शन है। आपको मैं बताना चाहूंगा कि इस, ये, इस पोयम को तो मैंने नहीं, लेकिन मैंने भी ये पोयम अपने, जब भी मैं, जब मैं स्टूडेंट हुआ करता था, आज भी मैं एक स्टूडेंट ही हूं, तो तब मैंने इस पोयम को पढ़ा था। और फिर मैंने महादेवी वर्मा जी की पोयम को पढ़ा, और महादेवी वर्मा जी की जो पोयम है, जाग तुझको दूर जाना, चिर सजग आंखें उनींदी आज कैसा व्यस्त बाना, जाग कैसे दूर जाना। कभी इस पोयम को पढ़िएगा, महादेवी वर्मा जी की है नो, जाग तुझको दूर जाना। इस पोयम को अगर आप पढ़ेंगे आपको मोटिवेशन जरूर मिलेगा। इस पोयम को मैंने एक कागज में लिख करके अपने रूम में चिपकाया था, रूम में मैंने फिक्स किया था ताकि मैं इसे पढ़ सकूं, मैं अपने सपने को ताकि मैं देख सकूं। जाग तुझको दूर जाना। तो देखिए, आपको अगर आपके मार्ग में अगर बाधाएं ना हो तो काम कैसे चलेगा? नहीं चल सकता। और एक और लास्ट में बात मैं आपको बता दूं कि आ, आपने वैसे नाम सुना ही है, मैंने आप आज मैं अपने पेड वाली क्लास में जब था तो पेड वाली क्लास में भी मैंने आ, अपने बच्चों के साथ ये बात शेयर की थी। रश्मिरथी एक वर्क है जिसको रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है, और रश्मिरथी के तृतीय सर्ग में रामधारी सिंह दिनकर जी ने लिखा है पांडवों के लिए, क्योंकि पांडवों को अज्ञातवास मिला था। तो देखिए, अब अज्ञातवास एक बिटअप, मतलब एक विभिन्न परिस्थिति होती है, it's a kind of different you know guys situation, but फिर भी दिनकर जी ने लिखा था, वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप घाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर। सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। समझ रहे हैं आप? तो जब आप धूप घाम पानी पत्थर ऐसी परिस्थितियां सहते हैं, आप अपने आप को मजबूत बनाते हैं। यानी जीवन की परिस्थितियां हमें कमजोर नहीं करती, हमें मजबूत बनाती हैं। तो परिस्थितियों से सीख करके हम भी आगे बढ़ सकते हैं। जैसे दोस्तों कि ये आपका जो ट्रैवलर था, ये ट्रैवलर बढ़ गया। अगर ये चाहता तो यहां पर वुड्स के बीच में बैठा रहता, लेकिन नहीं, उसने कहा यस ये बहुत सुंदर है, मार्गदर्शन भी नहीं है मेरा, लेकिन मैं, मैंने प्रॉमिस किया है कि मुझे आगे जाना है तो जाना है। तो आप भी खुद से प्रॉमिस कीजिए कि मैं भी आगे जाऊंगा और जाता रहूंगा गाइस। तो फाइनली ये पोयम हमारी यहां पर खत्म होती है। और बाय द वे दोस्तों, अगर आप UGC NET एस्पिरेंट हैं तो आप मुझे Unacademy ऐप पर, Unacademy द लर्निंग ऐप पर डेली आप मेरी क्लासेस फ्री और पेड दोनों टाइप की चलती हैं। ऐप को डाउनलोड करके ये आप प्रोसेस करके आप मेरी फ्री क्लासेस देख सकते हैं। 8 पीएम दोस्तों मेरी Unacademy ऐप पर क्लास आती है जो फ्री होती है, और पेड क्लास Unacademy पर 6 पीएम होती है मेरी, जो UGC NET एस्पिरेंट के लिए होती है। और अगर आप tgt और pgt एस्पिरेंट हैं, हाँ ये कोड ना भूल, ये कोड जो है AKSRajveer आपके लिए जो कोड है ये ओपन कर देगा फ्री क्लासेस गाइस। और अगर आप tgt, pgt और lt grade और ग्रेड 1 एस्पिरेंट हैं, ग्रेड 1 जो एमपी में होता है, एनवीएस, केवीएस, डीएसएसबी की प्रिपरेशन करते हैं, क्योंकि डीएसएसबी का और lt grade का सिलेबस वैसे ही रहता है। और अगर आप एनवीएस एंड ऑल करते हैं वो भी सेम सिलेबस ही होता है लगभग। और ग्रेड 1 का जो है आपके एमपी का वो भी सिलेबस सेम ही है। तो अगर आप इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं, इन दो नंबरों में से किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप या कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं अगर आप चाहते हैं पेड कोर्सेज। मैं पेड कोर्सेज में आपको जैसे मैंने ये पोयम पढ़ाई वैसे ही मेरा टेक्निक है मेरी पढ़ाने की, और ऐसे ही मैं पढ़ाता हूं for all the aspirants. So thank you so much guys, and stay tuned with me always and keep on learning with wonderful platform, with Unacademy, with AKSRajveer and with Literature Lovers. Thank you so much guys and have a nice day. फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार और आपका दिन।